Rampur से, जहां पर दो जन्म पत्र केस में सुनवाई आज। अहम जानकारी, MP-MLA कोर्ट में मामले पर सुनवाई और अब्दुल्ला आजम के खिलाफ दर्ज था केस। सिविल लाइंस थाने में दर्ज हुआ था केस। दो जन्म प्रमाण पत्र केस में सुनवाई आज। MP-MLA कोर्ट में मामले पर सुनवाई सेंट पॉल स्कूल के प्रिंसिपल की कोर्ट में होगी जिरह और भाजपा नेता आकाशवाणी ने दर्ज करवाया था केस। फिलहाल ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अब्दुल्ला आजम के खिलाफ ये पूरा मामला दर्ज था। तो अहम जानकारी आपको बता रहे हैं, सिविल लाइंस थाने में दर्ज हुआ था केस। ये अहम जानकारी सामने आ रही है। यहाँ पर सिविल लाइंस थाने में केस दर्ज हुआ था और इस वक्त की अहम खबर आपको हम बता दें, दो जन्म प्रमाण पत्र मामले में MP-MLA कोर्ट में मामले पर सुनवाई, अहम जानकारी सामने आ रही है। इस वक्त की अहम खबर आपको हम बता रहे हैं, सेंट पॉल स्कूल के प्रिंसिपल की कोर्ट में जिरह होगी, ये बड़ी जानकारी आपको हम बता रहे हैं। तो फिलहाल इस वक्त की बड़ी खबर आपको हम बता दें और Rampur से खबर है, दो जन्म प्रमाण पत्र मामले को लेकर सुनवाई होगी और हमारे साथ हमारे संवाददाता अफवान अहमद जुड़ चुके हैं। अफवान, क्या है पूरा मामला? बताया जा रहा है कि आज सुनवाई होगी, दो जन्म प्रमाण पत्र से जुड़ा कुछ मामला बताया जा रहा है।
बिल्कुल निश्चित तौर पे जिस तरीके से आजम खान और अब्दुल्ला आजम खान पर शिकंजा पुलिस ने किया था, वो मामला जो है उसके बाद कोर्ट में पहुंच गया था। तो कोर्ट में लगातार जो जिरह हो रही है और गवाहों के भी बयान लिए जा रहे हैं। आज दो पैन कार्ड मामले में जो है गवाही होनी है, क्योंकि कल जो है पासपोर्ट अधिकारी की जो है गवाही हुई थी, कल जिरह हुई थी, उसमें जो है बयान उनका दर्ज कर लिया गया था। आज दो पैन कार्ड मामले में जो है आज जिरह होनी है और उसमें क्या जो है कोर्ट निर्णय लेगा, ये जो है अब देखने वाली बात है, क्योंकि आजम खान लगातार शिकंजे में है। कल हाईकोर्ट से उनको जो है जमानत मिल चुकी है, मगर अभी रिहाई पर रोक लगी है क्योंकि एक मुकदमा उन पर और लगा है। तो लिहाजा आजम परिवार पर जो है आफत के बादल अभी भी मंडरा रहे हैं।
बिल्कुल, यानी यहाँ पर जो है वो सुनवाई में क्या कुछ होता है देखना हुआ वाली बात होगी। हालांकि अगर बात करें अफवान, तो हमने अभी कल ही देखा, अगर अब्दुल्ला आजम के पता की बात कर लें, आजम खान की।
तो बिल्कुल आजम खान जो है अभी जेल में ही रहेंगे, क्योंकि जिस तरीके से उन पर 88 मुकदमे थे, 88 मुकदमे में एक और मुकदमा उन पर जो है लगा है।
बिल्कुल बिल्कुल
फिर 87 में फिलहाल उनको जो है राहत मिल गई है। कल जो सुनवाई हुई है उस सुनवाई में जो फैसला आया है कोर्ट का, तो उसमें 87वीं मुकदमे में उनको जमानत भले ही मिल गई हो, मगर अभी उनको जेल में ही रहना होगा, क्योंकि दूसरा मुकदमा एक नया लगा है। 2020 में वो मुकदमा दर्ज हुआ था, जिसमें इन्होंने एक ही जो है दस्तावेज पर जो है 3 स्कूलों की मान्यता ले ली थी, तो उसको Rampur पुलिस ने माना है कि फर्जी तरीके से ली गई थी। तो ये जो मुकदमा है वो भी फर्जी दस्तावेज और कागजों में छेड़छाड़ को लेकर जो है दर्ज किया था, उसमें वो अज्ञात था तो उसने आजम खान।
बिल्कुल बिल्कुल, यानी यानी एक तरफ पिता आजम खान को तो जो हम कह सकते हैं ना कि कहीं ना कहीं राहत मिली है, लेकिन अब अब्दुल्ला आजम को क्या कुछ इस सुनवाई के दौरान सामने आया था ये देखने वाला वक्त बताएगा। बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और अधिक जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। तो फिलहाल ये अहम खबर आपको बता दें जहां पर अब्दुल्ला आजम के खिलाफ केस दर्ज था और ये सिविल लाइन्स थाने में केस दर्ज हुआ था, लेकिन अब इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई होगी। फिलहाल ये अहम जानकारी आपको बता रहे थे।